किसान भाई नमस्कार, मैं हूं हेमंत कुमार आमेटा, एक बार फिर हाजिर हूं आपके लिए एक नया वीडियो लेके। आज हम बात करेंगे वर्मी कंपोस्ट के ऊपर। वर्मी कंपोस्ट के लिए आज वीडियो इसलिए बनाना पड़ रहा है कि भीलवाड़ा में हमारे एक कृषि पर्यवेक्षक मित्र हैं कृष्ण कुमार मीणा, उन्होंने बताया है कि सर आपने आम पे वीडियो डाला, बेर पे वीडियो डाला, तो एक वर्मी कंपोस्ट पे वीडियो डालिए, क्योंकि वर्मी कंपोस्ट के बारे में क्या लोगों को जानकारी तो है, लेकिन वो प्रैक्टिकल रूप से उसका अपने काम में नहीं ले रहे हैं। क्योंकि प्रैक्टिकल रूप से काम में वो इसलिए नहीं ले रहे हैं कि जो स्ट्रक्चर जो है, ढांचा जो है, वो थोड़ा महंगा पड़ता है और तकनीकी जानकारी थोड़ी उनको फार्मर को, किसान को कम है। तो आज हम बताएंगे आपको कैसे कम से कम पैसा लगा, कम से कम पैसा लगा के इसमें आपको ढांचा बड़ा लेने बनाने की ज़रूरत नहीं है, पक्का बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप कच्चे प्राकृतिक रूप से कच्चे स्ट्रक्चर में ही आप अपनी खाद तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे वर्मी कंपोस्ट होता क्या है। आपके फार्म पे या खेत पे जो अपशिष्ट बचता है, घास हो, पेड़ के पत्ते हो या गोबर हो, उसका प्रयोग करके उसको केंचुओं के माध्यम से खाद बनाना वर्मी कंपोस्ट कहलाता है। ठीक है, इसका फ़ायदे क्या है अपन को? इसमें फ़ायदा ये है कि वर्मी कंपोस्ट जो होता है वो ढाई से तीन महीने में तैयार हो जाता है। क्वालिटी के रूप में, गुणवत्ता के रूप में वो बहुत उच्च होता है तथा उसका उपयोग आप घर नर्सरी में भी कर सकते हैं और कम समय में तैयार होने वाला है और कम पैसों में तैयार होता है। बाकी आप देसी जो खाद बनाते हैं, जो गोबर अपने खड्डे में डाला, उसको डेढ़ से दो साल उसको पूरी तरह से पकने में लग जाता है और किसान इतना इंतज़ार नहीं कर पाता, वो कच्चे खाद को ही खेत में डाल देता है, जहाँ से उसे दीमक का प्रकोप बढ़ता है और पूरा उसका उपयोग फ़ायदा फसल को नहीं मिल पाता है। तो अपन बात करते हैं कि वर्मी कंपोस्ट किस ढांचे की आवश्यकता होती है। वर्मी कंपोस्ट में आप पेड़ के पत्तों का उपयोग कर सकते हैं, घास का उपयोग कर सकते हैं। पशु को चारा डाला तो जिसने चारा खाया और बाकी जो बच गया पैरों में जो आता है, घूमता है, पैरों में जो बचता है, उसका उपयोग भी, अपशिष्ट का उपयोग भी, उसका उपयोग भी आप वर्मी कंपोस्ट कर सकते हैं। और गोबर तो है ही, गोबर का प्रयोग तो करना ही है। एक बात ध्यान रखने वाली है कि ताज़ा गोबर का प्रयोग उसमें अपने को नहीं करना है, वही गोबर का प्रयोग करना है जो दो तीन दिन पुराना हो। अच्छा, अब बात आती है इसके लिए ढांचे की ज़रूरत क्या पड़ती है। ढांचे में केवल अपने को एक ट्रेंच बनानी है, एक खाई बनानी है जो डेढ़ से दो मीटर चौड़ी होनी चाहिए, दस मीटर लंबी होनी चाहिए और एक से डेढ़ फीट गहरी होनी चाहिए। गहरी होगी वो डेढ़ से दो फीट ही होगी, ज़्यादा गहरी अपने को उसमें नहीं करनी है। बाकी तापमान बढ़ने की संभावना ज़्यादा रहती है उसमें गहराई के ऊपर। ठीक है, फिर इसमें अपन बात करेंगे कि अब उसके ऊपर छाया, कारण क्या है कि मान लो अगर उसमें अपन ने केंचुए छोड़ दिए हैं, उसके खाई बनाई, खाई के अंदर प्लास्टिक बिछा दिया, प्लास्टिक का उपयोग अपन को नॉर्मल करना है, इतना वैसा ही प्लास्टिक लेना है जो उसमें केवल केंचुओं को नीचे आने से रोक दे।
कि अपना मकसद प्लास्टिक का ही रहेगा, केंचुओं को ज़मीन में जाने से रोकना है। और छाया के लिए उस पर कोई घना पेड़ है अपने खेत के ऊपर, जैसा कि आप देख रहे हैं अभी जो अपन खड़े हैं एक गोंदे के पेड़ के नीचे खड़े हैं, उस गोंदे के पेड़ के नीचे छाया बनी हुई है प्राकृतिक रूप से। तो ये जो इस पेड़ के नीचे मान लो अपन बनाते हैं, खाई बना देते हैं, तो अपने को टीन शेड लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी या ऊपर नेट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो वो खर्चा अपना इसमें बच गया। केवल खड्डा खोद दिया, खाई बना दी, प्लास्टिक बिछा दिया, जो तीन चार दिन पुरानी गोबर है उसको और पत्त, पत्तों को, घास को मिला के मिक्सचर को अपन उसमें उसमें पूरे खड्डे को भर दिया अपन ने। भरने के बाद उसको दो दिन तीन दिन छोड़ देंगे। उसके बाद केंचुए लगभग एक किट का अपन प्रयोग कर सकते हैं, या थोड़े बहुत केंचुए भी है तो कोई बात नहीं, छोड़ देंगे, थोड़ा लेट खाद बनेगा, लेकिन वो केंचुए संख्या उसमें अपने आप बढ़ जाएगी। अब पेड़ के नीचे लगाया अपन ने तो पाले से बच जाएगा, लू से बच जाएगा, गर्मी से बचेगा और सर्दी से वो बच जाएगा। केंचुआ भी एक जीव है जो उसको सर्दी गर्मी का प्रभाव पड़ता है, तो उसको नॉर्मल टेम्परेचर चाहिए, लगभग 22 डिग्री से लेके तीस डिग्री के बीच में वो आराम से सर्वाइव कर जाता है, जिंदा रह जाता है और अपना काम करता है। केंचुआ गोबर को खाएगा, घास को खाएगा, जो बीट करेगा वो बीट अपने खाद के रूप में काम आएगी, उसको वर्मी कंपोस्ट कहेंगे, और वो चाय पत्ती के दानों के समान होगी, वो कंपोस्ट होगा। अच्छा, खर्चा इसमें कम लगता है अपना। आ, दूसरी बात यह है कि जो खाद तैयार हुई उस खाद को अपन मार्केट में बेचते हैं तो पाँच रुपये किलो आराम से वो बिक जाती है। अभी नॉर्मल जो जो फार्मर कर रहा है वो इसमें पाँच रुपये किलो में बेच रहा है। और अपन केंचुआ जो लेके आते हैं वो अजमेर के वी के कृषि विज्ञान केंद्र में अवेलेबल है, काजरी जोधपुर वहाँ अवेलेबल है, भीलवाड़ा में भी अवेलेबल है, चित्तौड़ में भी अवेलेबल है। जो किसान कृषि विज्ञान केंद्र है वहाँ पे आराम से आपको अवेलेबल मिल सकते हैं, या नहीं वहाँ नहीं होंगे तो आसपास कोई किसान इसको बना रहा होगा और बेच रहा होगा। अपने कृषि परिषद से संपर्क करिए, वो आपको इस बारे में बता सकते हैं कि कहाँ मिलते हैं। और जिसकी जो रेट जो होती है वो ढाई सौ से साढ़े तीन सौ रुपये के बीच में आपको एक किलो केंचुए आराम से एक किट मिल जाएगा, उसका उपयोग अपन कर सकते हैं। लेकिन एक ख़ास बात ध्यान रखने वाली है कि आप केंचुए तभी खरीदें जब आपका स्ट्रक्चर रेडी हो, मतलब खाई तैयार हो, प्लास्टिक बिछा दिया गया हो, उसमें गोबर और घास डाल दी गई हो और दो दिन पुराना हो चुका हो, तब लाके केवल केंचुए अपन को शाम के टाइम पे छोड़ने हैं और तीन चार दिन में वो सेट हो जाएंगे और ढाई से तीन महीने के बाद में आपका पूरा गोबर वो तैयार हो जाएगा, खाद तैयार हो जाएगी आपकी। और अपने एक बात ध्यान रखनी है कि खाद तैयार हो गई है वर्मी कंपोस्ट, ये अपन को मालूम कैसे चलेगा? तो हर पंद्रह दिन पे अपन उसको एक पलटी मारते रहेंगे। पलटी ज़्यादा पूरी मरे पूरी मारे वैसा वो नहीं है, अपने को उसके ऊपर हल्का सा पलटा मारना है, केंचो भी मरे नहीं उसमें पलटी मारने में, और एक नीचे खाद ऊपर आ जाए, ऊपर खाद नीचे चल जाए। इससे क्या होगा कि पूरे खा, खाई में संपूर्ण रूप से एक वो आ, समान रूप से खाद बन जाएगी, केंचो समान रूप से उसमें फैल जाएंगे। नमी की मात्रा का ध्यान रखना है, उसमें हल्का पानी छींटे मारते रहना है दो दिन में, दो दिन में एक बार तो इसमें पानी का छिड़काव करना ही है ताकि उसकी खाद की नमी वो उसमें बनी रहे। और लगभग ढाई महीने बाद में उसमें जब उसमें हाथ डालते हैं तो उसमें एकदम भुरभुरा सा एकदम चाय पत्ती जैसा वो हो जाता है। उस टाइम पे आपका वो खाद तैयार है। खाद को निकालने के लिए क्या करेंगे, तो छन्ना लगा देंगे। जैसे रेत छान मकान बनता है तब रेत छानते हैं तो छन्ना लगा के जैसे अपन उसमें खाद रेती को छानते हैं, वैसे आपको तगारी में एक खाद लेनी है, उसके ऊपर डाली है। जो केंचुए जो होंगे वो नीचे गिर जाएंगे खाद छन्नी के उस तरफ, और इस तरफ आपका खाद ढेरी के रूप में हो जाएगा। खाद को कट्टे में भर लीजिए, आप इकट्ठा कर लीजिए और जो केंचुए हैं उनको वापस नया गोबर भर के उसमें डाल दीजिए। आपको वापस ढाई तीन महीने बाद आपकी एक खाद तैयार हो जाएगा। ये बहुत ही सिंपल विधि है। बाकी आपको न तो शेड बनाने की ज़रूरत है, न ऊपर कोई इसके नेट बांधनी है आपको, न पक्की कोई ऐसी खाई बनानी है ईंटों की। आप केवल एक खड्डा खोदिए जिसकी डेढ़ फीट की गहराई हो, दस मीटर लंबाई हो, दो मीटर चौड़ाई हो। उसमें आप प्लास्टिक बिछा दीजिए, तिरपाल वगैरह कुछ बिछा दीजिए ताकि केंचुआ नीचे नहीं जाए। उसमें गोबर भर दीजिए और जो अपशिष्ट बचा हुआ है अपना सब्जी सब्जी के पत्ते हैं, भले उसमें आप पेड़ के पत्ते हैं, उनको डाल दीजिए, केंचुए छोड़ दीजिए और हर तीन चार दिन उसमें थोड़ा पानी छिड़कते रहिए आप, और आपका खाद इसमें तैयार हो सकता है। कोई ज़्यादा लंबा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। किसान भाइयों धन्यवाद। इसमें आपको अगर कोई त्रुटि लगती है या, या कोई और जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या हमसे बात कर सकते हैं कमेंट करके। धन्यवाद।